प्यारे बच्चों, आज हम अपनी हिंदी की पाठ्यपुस्तक वसंत भाग दो का पाठ पाँच मिठाई वाला के बारे में समझेंगे। बच्चों, इस पाठ का नाम जैसे कि मिठाई वाला है, लेकिन पहली ही लाइन में जब हम पढ़ते हैं कि बहुत ही मीठे स्वरों के साथ वह गलियों में घूमता हुआ कहता, बच्चों को बहलाने वाला, खिलौने वाला। कि ऐसा लगता है कि लेखक एक खिलौने वाले का वर्णन करता है, लेकिन लेखक ने पाठ का नाम मिठाई वाला रखा है। तो यहाँ हमें आश्चर्य होता है, हैरानी होती है कि लेखक एक ऐसे व्यक्ति का वर्णन कर रहा है जो खिलौने बेचता है, लेकिन लेखक ने पाठ का नाम मिठाई वाला क्यों रखा है। तो हमें बच्चों इस पाठ को पढ़कर इसी रहस्य का पता लगाना है कि ऐसा इसके पीछे क्या कहानी है। मैं आपको थोड़ी-थोड़ी कहानी बता देता हूँ कि लेखक ने इस पाठ में एक पिता का वर्णन किया है, एक ऐसा पिता जिसके बच्चे उससे बिछुड़ गए थे, इसलिए वह संसार के दूसरे बच्चों में अपने बच्चों की खोज करता हुआ फिरता है और तरह-तरह का सामान बच्चों को बेचता है। सबसे पहले वह खिलौने बेचने वाला बनकर आता है और बहुत ही कम दाम में बच्चों को खिलौने बेचता है। जैसा कि चित्र में भी दिखाई दे रहा है कि वह खिलौने वाला बनकर आया और बच्चों को खिलौने बेचने का काम करता है और उनसे बहुत ही कम दाम लेता है। इसके बाद बच्चों छः महीने बाद छः महीने बाद वह फिर से आता है, लेकिन इस बार मुरली वाले के रूप में आता है। किस नगर में जो है मुरली वाले के आने का समाचार फैल जाता है कि वह बच्चों को बहुत ही कम दाम में मुरलियाँ बेचता है। तो इस तरह वह मुरली वाला बनके नगर में घूमता है और नगर के बच्चों में अपने बच्चों की झलक देखता है। कुछ समय के बाद वह फिर से नगर में आता है और अब की बार वह मिठाई वाला बनकर आता है। तो इस तरह से बच्चों लेखक ने इस पाठ में एक ऐसे व्यक्ति का वर्णन किया जो तरह-तरह के भेष बदलकर लोगों के बीच आ रहा है और उनमें वह बच्चों में अपने बच्चों को खोजता है। तो आठ माह बाद बच्चों वह मिठाई वाला बनकर आया और उसने आवाज़ लगाई, बच्चों को बहलाने वाला मिठाई वाला। तो इस तरह से बच्चों इस पाठ का नाम मिठाई वाला रखा गया है। लेखक ने अंत में उस व्यक्ति का जो वर्णन है एक मिठाई वाले के रूप में किया है। तो आपको इस पाठ को अच्छे से पढ़ लेना है।
और समझ लेना है। इस पाठ के जो लेखक हैं भगवती प्रसाद वाजपेयी, इनका नाम आपको याद रखना है। अच्छा बच्चों, धन्यवाद।